एक मित्र ने प्रस्न पूछा है कि यदि कोई ब्यक्ति बिक्षु बनता है, तो इसमें कितनी बड़ी बात है और कितना बड़ा पुन्य है। बुद्ध गहते हैं कि यदि किसी के दीपक में तेल के बजाई पानी हो, तो वो दीपक प्रकास न दे सकेगा, और यदि लकड़ी ही कीली हो, तो उससे आग न जल सकेगी। यदि कोई कामागनी को शान्त नहीं कर सकता, यदि वो सांसारिक या दिब्य सुखों की प्राप्ति के हिस्व अपन देखता रहता है, तो वो एक निंदनी जीवन ब्यतीत करने से कैसे मुक्त हो सकता है। जो आत्म द्रस्टी से मुक्त होता है, उसी की कामागनी भी शान्त हो जाती है। वो न सांसारिक सुखों की इच्छा करता, और न स्वर्गिय सुखों की। उसकी प्राकर्तिक इच्छाओं की पूर्ति उसे अपवित्र नहीं बनाएगी। हाँ, उसे अपनी आहार विहार में संयत रहना चाहिए। अपनी शारिरिक आवशकताओं की पूर्ति भर के लिए उसे आहार विहार ग्रहन करना चाहिए। कामभोग उत्तेजग होते हैं आत्मरत मनुष्य अपनी कुप्रवत्तियों का गुलाम होता है कामभोग आदमी को हीनता परदान करते हैं उसे पत्नों मुख बनाते हैं पत्नों मुख वो अपनी ही नेचुरों में घर जाता है क्यों ऐसा होता होगा क्यों बुद्ध हमसे यह कह रहे है और यह प्रस्न कि कोई व्यक्ति अगर भेक्षू बन जाए तो कितनी बड़ी बात है इतनी ही बड़ी बात है जो आत्म द्रस्टी से मुक्त हो गया उसकी कामागनी भी शान्त हो जाती है वो सान्सार एक सुखों की इच्छा नहीं करता और नस्वर की यह सुखों की क्यों क्योंकि आत्म द्रस्टी से मुक्त हो गया मैं का भाव नहीं रहा और असल मैं मैं है भी नहीं एक छोटा सा बच्चा पैदा होता है कहा है मैं उसको नहीं पता की मा कोन है उसको नहीं पता की बाप कोन है उसको नहीं पता की मेरे पास क्या है क्या लेकर आया हूँ मैं कौन सा मेरा गोद्र है कौन सा मेरी मेरा देश है कौन सी मेरी जाती है कौन सा मेरा कुल है कौन मेरे माबाब है क्या उनकी net worth है कितनी property है कितना bank balance है कितने रिस्तेदार है कितने बिरादर है कितने यार दोस्त होंगे कितने साल जेऊंगा क्या करूंगा क्या पता है उसको कुछ भी तो पता नहीं कहां है मैं और फिर वो मैसे संसार बनाता है अपनी identity से संसार बनाता है और यही identity एक दिन उसे कहीं का नहीं छोड़ती इसी को बुद्ध कहे रहे है कि जो आत्म द्रस्टी से मुक्त होता है उसी की कामागनी भी शानत होती है फिर वो सांसारिक सूखों की तलास नहीं करता और एक भिक्षियो जिलता है अपने जीवन को आध्यात्म के उस मुकाम तक पहुँचाने के लिए अपने उस उद्देश्टी के लिए अपने उस लक्सी की प्राप्ती के लिए जो तथागत ने उसको समझाया है उसको बताया है तो फिर वो बुद्ध कहते थे कि कुलपुत्र है जिसने संसार जिसने अपने घर परिवार को छोड़ दिया जो अपने घर से बेघर हुआ है वो कुलपुत्र किसलिए बेघर हुआ है वो कुलपुत्र बेघर हुआ है अपने को आत्म द्रस्टी से मुक्त करने के लिए वो घर से बेघर हुआ है अपनी कामागनी को शांत करने के लिए वो घर से बेघर हुआ है सांसारिक सुखों से मुक्त होने के लिए और नस्वरगी सुखों की इच्छा रखने के लिए उसका जीवन एक ऐसा जीवन है जो सिर्फ एक लक्ष पर चलता है जैसे घोड़े के दोनों आखों को सीधा वो अपने लक्षी की तरब देखे उसकी दोनों आंखों में एक प्रकार का एक प्रकार की ऐसी बस तू लगाती चाहती है कि वो फिर अपने आँखों को इदर उदर गुमा नहीं पाता आँखों के किनारे पर लगाती चाहती है वो फिर सीधे अपने लक्सी को देखता है ठीक इसी तरह एक ब्यक्ति जब आध्यात्म की राह पर संकल्प ले लेता है बढ़ने का और भिक्ष्यों बन जाता है फिर वो अपने लक्सी पर इसी तरह नजर कड़ा कर रखता है इसी को बुद्ध कह रहे हैं कि फिर वो कुल्पत्र जब घर से बिघर होता है तो फिर वो अपने द्रस्टी को आत्म द्रस्टी में नहीं लगाता फिर वो अपने को कभी भी ऐसे नहीं देखता कि उससे कोई सांसारीक सुख चाहिए और जिसने भी सांसारीक सुखों की तलास छोड़ी और निर्वान की तरह बड़ा उसको निर्वान मिलता ही है निर्वान इसी लिए मिलता है क्योंकि अब उसका लक्ष्य सांसारिक सुख नहीं है अब उसका लक्ष्य अपनी कामागनी को सांथ करना नहीं है अब उसका लक्ष्य है इस भावबंधन से मुक्ति और इस भावबंधन से मुक्ति के लिए बुद्ध कहते हैं कि जो बड़ी बात करने वाली है वो है सभी अकुशल कर्मों का त्याकरन और कुशल कर्मों को करना और अगर अकुशल कर्म करते हैं तो उनको छोड़ना और अकुशल कर्मों की जगे कुशल कर्मों को करना क्या है अकुशल कर्म जिनका परित्याक करना है एक भिख्शू को कितना बड़ा पुन्य है एक भिख्शू बनना प्रस्निय है दस अकुशल कर्म बुद्ध ने बताए एक भिक्ष्यू दस अकुशल कर्मों से अपने को मुक्त कर लेता है क्या है अकुशल कर्म दस प्राणी हत्या से बचना जीव रक्षा करना दूसरा चूरी मत करना तीसरा अपवित्रस्ता से बचो स्रेष्ट जीवन ब्यतीत करो चौधा जूट मत बोलो सत्य बोलो सत्य किन्तु बिवेक के साथ निर्णई निर्भई होकर और मधुर सोर में किसी के बारे में गलत मनघणनत बातें मत फैलाओ उनका परचार मत करो दूसरों के दोश मत देखते रहो बलकि अपने मित्रों के गुणों की ओर ध्यान दो ताकि तुम उनके बिरोधियों से उनका संदक्षन कर सको जटा सफथ ग्रहन मत करो किन्तु तेजे सुटा के साथ बात चीत करो साथवां गप्पे मार कर समय बरबाद मत करो मतलब की बात करो धर्म की बात करो या मोन रहो और आठवां इर्शिया जलन नहीं करना दूसरे लोगों की संपनता को देखकर हर्शित होना मुदित होना और नवां अपने हिर्देई में जलन के लिए दाहा के लिए कोई स्तान न रखो घरना मत करो सत्रुमों से भी यहां तक की सभी प्राणियों से करुना सील होकर दयावान होकर रहो और दस्वा अबिध्या को निकाल कर सत्य ज्यान को अबिध्या को अपने अंदर रस्तान दो अपने दिमाग से अबिध्या को निकाल दो अबिध्या का अंदर मतलब है अज्यानता अज्यानता की जगे ज्यान को सत्य ज्यान को अपने जीवन में स्तान दो और यदि संसाई हो, विची कित्सा हो, मिठ्या धार ना हो तो उन सभी मान्यताओं को गिरा दो उन मान्यताओं को अपने जीवन में कोई जगे मत दो जो भी इन दस अकोशल कर्मों को अपने जीवन से निकाल फेंगेगा उखाण फेंगेगा वह ब्यक्ति निर्वान गामी होगा सन्मार्ग पर आगे ही बढ़ता रहेगा यह दस अकोशल कर्म एक ब्यक्ति छोड़ता है जब वह बिक्षू बनता है वह आत्मत्रस्टी को छोड़ता है वह निंदनिये जीवन को छोड़ता है निंदनिये जीवन कहते हैं बुद्ध क्या है निंदनिये जीवन पूरे जीवन काम भोगों के प्रती दोड़ते रहना दर्श्मा के प्रती दोड़ते रहना द्वैश को अपने जीवन में अपने हिर्दे में बैठा कर रखना मोह लोव पीछे पीछे चल कर आते हैं जब कोई ब्यक्ति संसार के पीछे दोड़ता है द्रश्मा के पीछे दोड़ता है द्रश्मा अकेले नहीं होती द्रश्मा अपने साथ मोह और लोव को रखती है तभी तो ब्यक्ति दोड़ता है लोव के लिए और जब द्रश्मा कोई पूरी होती है तो मोह खिर लेता है इस तरह एक व्यक्ति मकड़ी के से जाले में उलस्ता चला जाता है फंस्ता चला जाता है और यह जो बहुत ही भाग्य से जीवन मिला था मनुश्य जीवन बड़ी सोभाग्य से मिला था यह ऐसे ही बरबाद हो जाता है इसलिए भ्यक्षू बनना बहुत ही सोवाग्य की बात है भ्यक्षू हर कोई नहीं बनता और भ्यक्षू बनकर जिसने भी अपने उपर यह काम किया भ्यक्षू बनकर जिसने बुद्ध की सरण ऐसे ही ले ली जैसे सारी पुत्री ने ली जैसे मोकलान ने ली जैसे महाकाश्य अपनिली उपर उठकर नहीं देखा उपर आँख करके नहीं देखा संसार को नहीं देखा बुद्ध की चरणों को देखा बुद्ध की सरण में रहे संसार की किसी भी बात की परवाह नहींगी संसार तो इसी तरह से कहते ही रहता है संसार तो इसी तरह से गालियां देते रहता है लेकिन संसार की परवाह नहीं करता एक बिक्षू यही बिक्षू का गुण है तो अगर कोई यह प्रस्न करता है कि एक बिक्षू क्या पुन्नी की बिक्षू बनना कितना बड़ा पुन्नी है तो बिक्षू बनना इसी लिए बड़ा पुन्नी है कि उसने इस निंदनी जीवन से अपने को उपर उठा लिया है यहां बात बुद्ध जिसको बिक्षू कहते हैं उसकी हो रही है यहां ऐसे बिक्षू की बात नहीं हो रही जिसको बुद्ध कहते हैं कि सिर्फ चीवर पहन लेने से कोई बिक्षू नहीं होता सरगुटा लेने से कोई बिक्षू नहीं होता बिक्षू का अर्थ है जिसने बिक्षू के जीवन को अपने सिरोधार्य कर लिया जिसने बिक्षू के जीवन पर चलने के लिए दड़ संकल्प बनाया है जो संकल्पित है जो बुद्ध के बच्चनों को सरमाथे पर रखता है उन पर चलता है जिसने आत्म दस्टी छोड़ दी जिसने सांसारिक सुखों की इच्छा छोड़ दी जिसने स्वरगी ये सुखों की इच्छा छोड़ दी जिसका आहार बिहार संजत हो गया वह बिक्षू होता है और बिक्षू से बढ़ा बनने से बढ़ा बिक्षू के माद बिक्षू बनना और बिक्षू बनकर निर्वान पथ पर चलना इससे बढ़ा पुन्य और क्या हो सकता है यही पुन्य है कि उसने अपने इस बड़े ही सौभा के से मिले हुए जीवन को परमार्त के लिए लगा दिया जो मूल उद्देश यह है मनुश्य के जीवन का उस जीवन के पत पर उस निर्वान पत पर जो चला वही बिक्षू है और वही इस स्वभाग्य पूहन जीवन का पूरा पूरा फाइदा उठा रहा है बाकि सभी वह जो संसार में दिब्ब्य सुखों की प्राप्ति के स्वपन देख रहे हैं वह एक निंदनी जीवन ब्यतीत करेंगे आज नहीं तो कल निंदनी जीवन किसको कह रहे हैं बुद्ध यह शब्द अच्छा नहीं लगता सुनने में जब किसी को कहा जाए कि आप निंदनी जीवन ब्यतीत करोगे तो उसको बड़ा दुख मैसूस होगा उसको उसकी हिर्देव बड़ी चूट लगेगी लेकिन निंदनी ये जीवन का अर्थ है कि जीवन ऐसे ही तुच्छ में तुच्छ के कामों में ऐसे ही बरबाद हो गया जिसमें कुछ भी मिला नहीं जो कुछ भी कमाया जो कुछ भी पाया वो निसार हो जाता है उसका कोई सार नहीं वो कुछ भी काम नहीं आता मृत्यों की समय वो कुछ भी काम नहीं आता क्योंकि ऐसे ही ब्यक्ति चला जाता है उसने कोई पूंजी कमायी नहीं वो पूंजी जिसको बुद्ध कहते थे कि जब सत्मार्ग की तरब चलो तो पाथेई को साथ रखना पाथेई कार्थ होता है कि भोजन अगर भूट लगे तो भोजन करता है कोई व्यक्ति जब वो पत पर चलता है राहा पर चलता है राहगीर होता है अपने साथ कुछ पोटली बना कर रखता है पानी साथ में लेकर चलता है भोजन साथ में लेकर चलता है ताकि वो भूगा प्यासा न रहे ताकि उसका पेट भरा रहे ताकि वो उस पत पर अगर गामी हो और जब हम इस जीवन को जो बड़ी ही सौभा के से मिला है इस जीवन को छोड़ेंगे तो हमारी हालत ऐसी ही होने वाली है कि हमारे पास कोई बात ही नहीं होगा हमने रास्ते के लिए कोई तैयारी नहीं की हमने उस रास्ते के बारे में सोचाई नहीं जो हमें मुक्त करने वाला है हमने अपने जीवन को एक नेंदनी ये जीवन बना दिया अब हम कहां को जाएंगे हमारे पास कोई लक्स्य नहीं हमने कुछ कमाया नहीं हमारे पास कोई पूंजी नहीं और ये जीवन जो बड़े ही सौभागे से मिला था और किसी उद्देश्य के लिए मिला था हमने उसको निरूदेश ये निंदनी ये जीवन बना कर विदीत कर दिया अब दोनों हाथ खाली है उनमेर आख लगी वी है कुछ भी हाथ नहीं लगा नह तो संसार कोई कि संसार तो मिलना ही नहीं है किसी को नहीं मिला आज तक सिकंदर भी यहां से संसार को जीतने चला था लेकिन संसार उसे मिला नहीं वो संसार को ले जाने ही पाया वो खाली हाथ ही गया और जनाजे कि निकलते समय उसने ये घोषना भी कर दी कि जब भी मेरा जनाजा निकले तो मेरे दोनों हाथों को बाहर निकाल कर रखना ताकि दुनिया देख सके किस एक अंदर जो दुनिया जीतने चला था वो भी यहां से कुछ ले जा नहीं सकी सका खाली हाथ ही जाएगा खाली हाथ ही जा रहा है एक निंदनी जीवन ब्यतीत करकर एक संसारी एक सांसारी ऐसे ही चला जाता है लेकिन एक भिक्षू जिसने पुत्थे की सरण ली जो भिक्षू बना जो वास्तों में भिक्षू बना वह अग्रगामी है वह निर्वान आज नहीं तो कल प्राप्त करेगा ऐसा बुद्ध कहते हैं नमो बुद्धाए